कांग्रिस पार्टी की सरकार बहुमत से बनने जा रही है क्या उत्तर भारत में कांग्रिस पार्टी एक वार फिर से कंबैक कर रही है देखे कर रही है कंबैक कांग्रिस पार्टी और हमें विश्वास है कि हर्याना में बड़े बहुमत के साथ लोगों ने कांग्रिस पार्ट और कॉंगेस पार्टी बड़े भारी भाहुमत से आपको जब नतीज़े आएंगे तो आप भी देखना और यह जो एकजिट पॉल है इनोंने भी दिशा आपको दिखाई दी है जब नतीज़े आएंगे तो आपको पता चले बड़े भाहुमत से कॉंगेस की सटकार पंटी है लेकि मुक्ष्मनत्री नैप सिंग सेनी में इतना कॉंफिनेंस खांस है वो कहा है कि हमतों अलाइंस की हमें जौत नहीं है और अगर मिगेन आइप देखना रहे नहरे आहिए तो हमने बात कर रहे इत्तकी की ट्रेनींग से आता है बीजेपी की इस प्रकार की ट्रेनिंग है कि कोई जो है बड़े से बड़ा कोई जूट बोले मगर बोले आत्मिश्वास के साथ बीजेपी के तमाम नेता इसलाएं मनायव सिंग जी थोड़े चिंता करें अपनी लाडवा विधान सबाकी लाडवा में भी कॉंग्रेस जीत र नेतित भाता है तो ये पहले हमारी हमारा जो लक्ष था वो लक्ष कोई पद नहीं था किसी का हमारा लक्ष था के सरकार रारा राहुल जी ने जो मेहनत करी थी और जिस इमानदारियों सच्छाई से उरों ने लड़ा ही पूरे देश में लड़कर एक देश में महाल बनाए कांगेस पार्टी के पक्ष में हर्याना की में कांगेस की सरकार बनेगी पूरे उत्तर भारत में उसका एक संदेश जाएगा वो हमारा लक्ष हम विश्वास के साथ हमें पूर्ण भरोसा है कि वो लक्ष हमारा प्राप्त होगा कांगेस की सरकार बनेगी और हाउल जी के हाथ हर्याना मजबूत करेगा लोगसभा चुनाओ के बाद ही आपने लक्ष साथ लिया था और आप से में मिला था या होंँ तो हमें पता है घर्याना में लोगों की क्या भावना थी उस बात का पिछली वार भी हमें पता था पिछली वार भी मैंने कहा था कि यह 75 पार कानारा कुछ नहीं है और इस वार कॉंगेस के बड़ा बहुमत कॉंगेस को मिलेगा और हरियाना में एक नई शुरुआत के लिए लोगों ने मद्दान के एक नई शुरुआत हरियाना में हो हरियाना आगे जाए एक जोल भविशे के तरफ आगे जाए और बहुत बड़ी जीत ये हरियाना में कॉंगर्स की होने जा रही है, ऐसा हमारा विश्वास अब कोई सवाल आप आठके बाद के लिए भी रखो